Hi students, key to success Key To Success में आपका स्वागत है। आज हम कॉमर्स के क्वेश्चन सीरीज पार्ट फाइव देखेंगे। तो चलो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। The average profit of a firm is eighty thousand. औसत लाभ दिया है eighty thousand. The total asset of the firm ten lakh दिया है, ठीक है, कुल संपत्ति दस लाख दिया है। आउटसाइड लाइबिलिटी चार लाख अस्सी हज़ार दिया है, बाह्य दायित्व चार लाख अस्सी हज़ार दिया है। Reasonable rate of return is ten percent, तो अपेक्षित आय दर कितना है ten percent. Calculate goodwill by capitalisation of average profit method. औसत लाभ के पूंजीकरण विधि द्वारा ख्याति की गणना करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन बोला है औसत लाभ के पूंजीकरण विधि द्वारा, ठीक है, कैपिटलाइजेशन मेथड दिया है, capitalisation of average profit method. तो यहाँ पर गुडविल हम निकालते हैं, goodwill is equal to average profit into hundred divided by rate minus कर देते हैं नेट एसेट्स, ठीक है, नेट एसेट्स। तो यहाँ पे क्वेश्चन में एवरेज प्रॉफिट अस्सी हज़ार दिया हुआ है इंटू हंड्रेड, रेट कितना दिया हुआ है टेन परसेंट। अब यहाँ पे नेट एसेट निकालेंगे, तो नेट एसेट कैसे निकलेगा, पहले तो टोटल एसेट्स दिया है दस लाख दिया है और आउटसाइड लाइबिलिटी कितना दिया है चार लाख अस्सी हज़ार, ठीक है। तो दस लाख में से दस लाख में से हम लोग माइनस कर देते हैं चार लाख अस्सी हज़ार, तो आपका नेट एसेट निकल जाएगा पाँच लाख बीस हज़ार, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं ये कितना हो जाएगा, आठ लाख माइनस पाँच लाख बीस हज़ार, तो यहाँ पे गुडविल कितना निकल जाएगा दो लाख अस्सी हज़ार। तो ऑप्शन देखते हैं, ए दिया है आपका एक लाख अस्सी हज़ार, बी दिया है दो लाख अस्सी हज़ार, सी ऑप्शन दिया है पाँच लाख बीस हज़ार और डी ऑप्शन दिया है पाँच लाख साठ हज़ार। तो हमारा बेस्ट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब business firm whose average profit Thirty three thousand six hundred including an abnormal profit sixteen hundred. एक व्यवसाय का औसत लाभ कितना है? तैंतीस हज़ार छः सौ, जिसमें सोलह सौ का एबनॉर्मल लॉस सम्मिलित है। व्यवसाय में तीन लाख पूंजी निवेश थी, ठीक है। The investment of capital in this business three lakh, तो तीन लाख का व्यवसाय में इन्वेस्टमेंट था। द रेट ऑफ रिटर्न कितना है? टेन परसेंट है। Calculate goodwill on the basis of four year purchasing of super profit method से निकालना है। यहाँ पे ख्याति का मूल्यांकन अधिलाभ के चार गुना के आधार पर निकालना है। तो यहाँ पे पहले तो सुपर प्रॉफिट देख लेते हैं। सुपर प्रॉफिट कैसे निकलता है? Average profit minus normal profit. Average profit, तो यहाँ पे हम लोग नेट एवरेज निकालेंगे। नेट एवरेज निकालने का पर्पस है, देखो एवरेज प्रॉफिट यहाँ पे दिया है तैंतीस हज़ार छः सौ minus abnormal profit. Abnormal profit कितना दिया हुआ है? सिक्सटीन हंड्रेड। तो यहाँ पे नेट एवरेज निकल जाएगा थर्टी टू हंड्रेड। तो एवरेज प्रॉफिट कितना निकल गया? थर्टी टू टू थाउजेंड, ठीक है। नेट प्रॉफिट यहाँ पे net average profit thirty two thousand. अब नॉर्मल प्रॉफिट कैसे निकालते हैं? तो देखो भाई, नॉर्मल प्रॉफिट कैसे निकालते हैं? Normal profit is equal to net capital employed या नेट एसेट, ठीक है, net capital employed into rate by hundred, या इसी को नेट एसेट भी बोलते हैं। तो यहाँ पे नेट कैपिटल एम्प्लॉयड कितना दिया है? फर्म में विनियोजित पूंजी या इन्वेस्टमेंट ऑफ कैपिटल तीन लाख दिया है, और तीन लाख का टेन परसेंट आपका क्या हो जाएगा? रेट है। तो तीन लाख का टेन परसेंट थर्टी थाउजेंड, ये थर्टी थाउजेंड नॉर्मल प्रॉफिट है। तो सुपर प्रॉफिट कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स? सुपर प्रॉफिट दो हज़ार हो जाएगा। अब यहाँ पे गुडविल निकालना है। गुडविल का फार्मूला क्या होता है? Super profit into purchasing year.
ठीक है, तो सुपर प्रॉफिट कितना निकला है? दो हज़ार। और परचेसिंग ईयर कितना है? अधिलाभ के चार गुना के आधार पर, ठीक है, four year purchasing of super profit, तो चार ईयर दिया है तो ए कितना हो जाएगा? चार दूनी आठ हज़ार। तो नेक्स्ट आपका ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट है दो हज़ार, बी ऑप्शन है सोलह हज़ार, सी ऑप्शन है आठ हज़ार, डी ऑप्शन है बत्तीस हज़ार। इसका बेस्ट ऑप्शन होगा आठ हज़ार। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इक्वेशन ऑफ सेक्रीफाइसिंग रेशियो, त्याग अनुपात का समीकरण क्या है? मेरे ख्याल से सभी इसको करेक्ट कर चुके होंगे। Old ratio minus new ratio, new ratio minus old ratio, old ratio plus new ratio, all of the above. तो देखते हैं सेक्रीफाइसिंग रेशियो, त्याग अनुपात, तो ओल्ड माइनस होता है न्यू रेशियो। जब नए पार्टनर आते हैं तो ओल्ड पार्टनर लोग उसके फेवर में सेक्रीफाइस करते हैं, तो इसी को क्या बोला जाता है? सेक्रीफाइसिंग रेशियो। तो इसका बेस्ट ऑप्शन होगा old ratio minus new ratio. New ratio minus old, ये तो गेनिंग रेशियो निकल जाता है, लाभ प्राप्ति अनुपात, ये तो कुछ होता ही नहीं है, ठीक है। तो इसका बेस्ट ऑप्शन है old ratio minus new ratio. Next question की ओर चलते हैं। Reconstitution of partnership firm in following way, साझेदारी का पुनर्गठन किस दशा में होता है? ठीक है, तो एडमिशन ऑफ पार्टनर, साझेदारी के प्रवेश पर, डेथ ऑफ पार्टनर, साझेदार के मृत्यु पर, retirement of partner, all of the above. तो ये चारों कंडीशन एप्लीकेबल होगा, ठीक है। तो रिकंस्टिट्यूशन मतलब होता है पुनर्गठन। तो फर्म का पुनर्गठन कब होगा? जब नया पार्टनर आएगा या नया पार्टनर का डेथ हो जाएगा या उसका रिटायरमेंट हो जाएगा, ये सभी केस में होता है। तो बेस्ट ऑप्शन इसका कौन सा होगा? D option. नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। A B C are partnership sharing profit and losses in the ratio three ratio two ratio one, ठीक है। D join the partner for ten percent share, calculate new profit sharing ratio after D admission. तो ए बी और सी फर्म में साझेदार हैं, लाभ का विभाजन तीन रेशियो दो रेशियो एक में है, वो दस परसेंट के लिए प्रवेश देते हैं। तो नया लाभ विभाजन अनुपात की गणना करना है। तो देखो वो जो डी आता है टेन परसेंट में आता है, तो टेन परसेंट को कितना कहेंगे? वन टेंथ में, ठीक है। तो यहाँ पे मानते हैं let's Total share of firm, total share of firm, firm का टोटल शेयर कितना है? एक। एक में से वन टेंथ में कौन आ जाता है? डी। तो कितना बचेगा? टोटल शेयर एक है और यहाँ पे रिमेनिंग शेयर, बचा हुआ शेयर है ना, तो रिमेनिंग शेयर एक में से वन टेंथ में कौन आ गया? डी आ गया। तो कितना बचेगा? नाइन बाई टेन। तो देखते हैं ए का हिस्सा कितना है, A share three three ratio two ratio one है, तो ये थ्री बाई सिक्स हो जाएगा। बीस का शेयर कितना है? टू बाई सिक्स, और सी का शेयर कितना है? वन बाई सिक्स। तो यहाँ पे नाइन बाई टेन और ये कितना है? ये भी नाइन बाई टेन, यहाँ पे भी नाइन बाई टेन, तो ये हो जाएगा नौतिया सत्ताईस, और ये कितना हो जाएगा? दस छक्का साठ, और ये नौ दूनी अट्ठारह, दस छक्का साठ, ये नौ एक कम नौ और दस छक्का साठ। अब जो डी आता है वो कौन से शेयर में आता है? डी आता है वन टेन में आता है, ठीक है। तो इसको, इसके जो डिनोमिनेटर है हर को इक्वल करने के लिए कितना से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? सिक्स से। तो ऊपर में भी सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये सिक्स बाई सिक्सटी हो जाएगा। तो न्यू रेशियो हो जाएगा twenty seven ratio eighteen ratio nine ratio six. तो ये हो जाएगा आपका तीन या सत्ताईस, तीन छक्का अट्ठारह, तीन तिया नौ और तीन दूनी छः। तो ऑप्शन देखते हैं, पहला ऑप्शन है nine ratio six ratio six ratio three, ये नहीं है। सेकंड ऑप्शन देखते हैं six ratio four ratio three two one, ये भी नहीं है। थर्ड ऑप्शन देखते हैं nine ratio six ratio three ratio two, तो अच्छा ये वाला ऑप्शन है, तो इसका ऑप्शन कौन से हो जाएगा? सी। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number six, A B partner है, ठीक है, थ्री रेशियो टू में, दे एडमिटेड सी, वो सी को नए साझेदार बनाते हैं या सी नए साझेदार के रूप में प्रवेश होता है, कितना शेयर लाता है? Three by seventh. Profit which is acquired two by seven from A and one by seven from B. A और बी पार्टनर है थ्री रेशियो टू में, वो सी को थ्री सेवन्थ लाभ के लिए प्रवेश करते हैं और अ से कितना लेता है? टू बाई सेवन और ब से कितना लेता है? वन बाई सेवन। तो हमें न्यू रेशियो निकालना है। तो यहाँ पे देखो डायरेक्ट यहाँ पे जो थ्री बाई सेवन्थ लेता है ना, तो टू बाई सेवन्थ किससे लिया है? ए से, और वन बाई सेवन्थ किससे लिया है? बी से, ठीक है। तो यहाँ पे देखना है एस का शेयर, ए का शेयर कितना होगा, यहाँ पे इसका हिस्सा है थ्री बाई सिक्स। बी का शेयर कितना है, सॉरी ये थ्री बाई फाइव है, ये टू बाई फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे टू बाई सेवन्थ ए से लेता है, वन बाई सेवन्थ ए किससे लेता है, बी से। तो इसका नया रेशियो कितना हो जाएगा, सात तिया इक्कीस, ठीक है, और ये पाँच दूनी दस और ये सात पंचे पैंतीस। अब यहाँ पे देखते हैं ये कितना हो जाएगा, सात दूनी चौदह और ये कितना हो जाएगा, पाँच कम पाँच और सात पंचे पैंतीस। तो कितना हो जाएगा बच्चा, ये ग्यारह डिवाइडेड बाई थर्टी फाइव, चौदह में से पाँच जाएगा तो nine divide by thirty five. और जो सी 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 को टोटल कितना मिलता है, सी का शेयर, इससे टू बाई सेवन्थ मिलता है और इससे वन बाई सेवन्थ, तो थ्री बाई सेवन्थ मिलता है जो कि दिया हुआ है। अब इसको थर्टी फाइव करने के लिए कितना से गुणा करना पड़ेगा, तो पाँच नीचे में करेंगे थर्टी फाइव डिनोमिनेटर को इक्वल करने के लिए, तो पाँच ऊपर में करना पड़ेगा, पाँच तिया पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस। तो इसका नया रेशियो कितना हो जाएगा, देख लेते हैं, eleven ratio nine ratio fifteen. अब ऑप्शन चेक करते हैं। अच्छा, पहला option eleven ratio nine ratio fifteen, ये दूसरा ऑप्शन है। तीसरा, दूसरा nine ratio three ratio five दिया है, ये fifteen ratio eleven ratio nine दिया है, ये नॉन ऑफ दी एबो। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Audit programme is prepared by, लेखा परीक्षा कार्यक्रम तैयार किया जाता है, तो ये किसके द्वारा तैयार किया जाता है, तो पहला है ऑडिटर के द्वारा, क्लाइंट के द्वारा, ऑडिटर के असिस्टेंट के द्वारा, auditor and his audit assistant. तो हमेशा प्रोग्राम, प्रोग्राम ऑडिटर के द्वारा ही तैयार किया जाता है। अगर ऑडिट बोला रहता तो ऑडिटर और ऑडिट असिस्टेंट आ जाता, लेकिन प्रोग्राम हमेशा ऑडिटर के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। रिवैल्यूएशन अकाउंट इज प्रिपेयर्ड, पुनर्मूल्यांकन खाता बनाते हैं, कब बनाते हैं भाई बताओ? At the admission of firm, at the profit of the firm, at the admission of a partner, at the winding up of firm. तो यहाँ पे चार कंडीशन दिया है। तो रिवैल्यूएशन हमेशा एडमिशन के समय बनाते हैं। किस समय बनाते हैं? एडमिशन। डिजॉल्यूशन के समय तो रियलाइजेशन अकाउंट बनाते हैं, प्रॉफिट के समय पेनल अप्रोप्रिएशन बनाते हैं, जबकि, अ, एडमिशन के समय क्या बनाते हैं? रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाते हैं। तो बेस्ट ऑप्शन कौन से होगा? सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
When premium are are expense it will be written, अगर प्रीमियम को व्यय माना जाए तो उसे कहाँ लिखा जाएगा? तो प्रीमियम को अगर व्यय माना जाएगा तो पीएनएल में, बैलेंस शीट में, या दोनों में, या नॉन ऑफ the above में। तो ध्यान देना है, अगर प्रीमियम को एक्सपेंस माना जाएगा तो हमेशा पीएनएल में लिखा जाएगा। कहाँ लिखा जाएगा? पीएनएल में लिखा जाएगा, है ना। अगर ओनली अगर प्रीमियम को एक्सपेंस अगर नहीं मानते तो बैलेंस शीट में लिखा जाता, लेकिन यहाँ पे साफ साफ लिख दिया है प्रीमियम को क्या माना है, एक्सपेंस, तो पीएनएल में लिखा जाएगा। नेक्स्ट है payment of goodwill by new partner for, नए साझेदार द्वारा ख्याति का मूल्यांकन किया जाता है, ठीक है। तो नए साझेदार द्वारा ख्याति का मूल्यांकन किया जाता है किस समय? For share of future profit के लिए, फॉर एंट्री फीस के लिए, और ये है फॉर पेमेंट ऑफ कैपिटल के लिए, फॉर राइट ऑफ एसेट के लिए, एसेट के अधिकार के लिए। तो यहाँ पे फ्यूचर प्रॉफिट के लिए साझेदार द्वारा गुडविल का मूल्यांकन किया जाता है, ठीक है। या नए साझेदार बोला है ना, नए साझेदार द्वारा गुडविल का मूल्यांकन किस लिए किया जाता है? जो नया साझेदार आता है तो गुडविल का मूल्यांकन करते हैं, ठीक है। तो फ्यूचर प्रॉफिट के लिए गुडविल का मूल्यांकन करते हैं, ये बेस्ट ऑप्शन होगा for share of future profit, ठीक है दोस्तों। अब लोग हम कल कंटिन्यू करते हैं।